हेलो दोस्तों, आज मैं आपको ऐसी टिप्स एंड ट्रिक्स देने वाला हूँ जिसे अगर आप फॉलो करेंगे तो मेरा वादा है आपसे, आप English बोलने में एक्सपर्ट हो जाओगे। मैं आपको एक रिक्वेस्ट करूँगा, वीडियो को अंत तक देखो। दोस्तों, हम लोगों ने बहुत सी किताबें पढ़ी हैं, बहुत से वीडियो देखी होंगी, लेकिन फिर भी English बोलना नहीं आ रही। कोई बात नहीं, मैंने खुद English बोलने के लिए बहुत सी grammar बुक्स, speaking वीडियो देखे और बहुत समय इन टिप्स और ट्रिक्स को फॉलो कर रहा हूँ। जो मैंने एनालिसिस करके बनाई है वो मैं आपको शेयर करने जा रहा हूँ, जिसे अगर आप फॉलो करेंगे तो इसके बाद कोई भी इंटरव्यू हो या जॉब, बिजनेस या कहीं भी जहाँ English की वजह से आपको प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है, वो प्रॉब्लम फेस नहीं करना पड़ेगा। आपको कोई ज़रूरत नहीं महंगे इंस्टीट्यूट ज्वाइन करने की। चलो अब ज़्यादा देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करें। तो सबसे पहली ट्रिक है रीडिंग। दोस्तों, जितनी ज़्यादा आपकी रीडिंग होगी उतना जल्दी आपको बेनिफिट होगा। अब बात आती है रीडिंग करनी क्या है और कहाँ से करनी है। रीडिंग करने के लिए आपको सिर्फ पहले grammar में टेंस और प्रेपोजिशन सीखना है और साथ ही English की वो बुक्स, मैगजीन या न्यूज़पेपर पढ़ना है, समझना शुरू करना है। जो टॉपिक आपको सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट आए वही चीज़ें पढ़ना है। फिर वो जोक्स हो या बायोग्राफी हो किसी की, आपको समझ आए या ना आए, पढ़ना ज़रूर है। आप गूगल ट्रांसलेशन का भी सपोर्ट लो, जहाँ प्रॉब्लम है सेंटेंस कॉपी करो और ट्रांसलेटर में उसका ट्रांसलेट करके आप याद कर सकते हैं उसे या पढ़ सकते हैं। दोस्तों, ट्रांसलेशन के टाइम जो वोकेबुलरी और सेंटेंस अच्छा लगता है उसे नोट करना है और रट्टा मार लेना है। इस ट्रिक को डेली करने का फ़ायदा ये होगा कि आपको किसी के भी लिखे मैसेज, कमेंट, न्यूज़पेपर या फिर कहीं भी English पढ़ने और समझने में कभी दिक्कत नहीं आएगी। अब गाइस आता है point number two. Point number two है लिसनिंग। आप न्यूज़ देखने स्टार्ट करें, कार्टून देखो, मूवी देखो या फिर जो भी आपको सबसे ज़्यादा पसंद हो टॉपिक वो सुनना पसंद करो। सॉन्ग सुनो, अगर समझ ना आ रहा हो तो यूट्यूब पर मूवी या न्यूज़ देखो या वो वीडियो देखो जिसमें English सबटाइटल का आता हो। वीडियो को स्लो कर दो, अगर समझ ना आता हो धीरे धीरे वीडियो की स्पीड बढ़ा दो, नॉर्मल तक आ जाओ। आपका जो माइंड है वो कैच करने लगेगा कि सामने वाला क्या बोल रहा है। English में आपको बोर नहीं होना है गाइस। अब आता है पॉइंट नंबर थ्री, लर्निंग। आप जो भी वीडियो और ऑडियो English में देखते हो या कोई अच्छा स्पीकर हो English में, उसके सेंटेंस, वर्ड और एक्सप्रेशन को कॉपी करो। एग्जाम्पल, क्रिकेटर है या कार्टून हो, मूवी हो, आपको कॉपी करना है। हो सके तो नेटिव English स्पीकर कॉपी करो। नेटिव English स्पीकर के वर्ड और सेंटेंस को भी कॉपी करते कर, करते उन्हें याद भी करो।
नेटिव स्पीकर के सेंटेंस को उसी तरह से प्रैक्टिस करना है जिस तरह से नेटिव स्पीकर बोलता है। उन्हें वीडियो, ऑडियो, सॉन्ग रिकॉर्ड करके बार बार रिपीट करो और जहाँ ज़रूरत पड़ती हो वो वर्ड और सेंटेंस यूज़ करो।
अब आता है पॉइंट नंबर फोर, जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, वो है स्पीकिंग। आपने तीन पॉइंट में पिछले जितना मेहनत की सब ख़राब हो जाएगी
अगर आप स्पीकिंग नहीं की। अब बताता हूँ बोलना कैसे है। शुरुआत आपको hindi सेंटेंस में वोकेबलरी यूज़ करनी है, सिंपल वाली, और टेंस का यूज़ करना है। अपने दिमाग में English में सोच कर खुद को English में जवाब दो, खुद से बात करो, आईने के सामने देखकर English बोलो, या एक अपने जैसा एक दोस्त बनाओ जो आपकी तरह English सीखना चाहता है। हो सके तो एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो जिसमें आपके जैसे स्पीकर हों। आपको बोलते समय घबराने और शर्माने की ज़रूरत नहीं है। जो नेटिव English स्पीकर नहीं है वो कोई भी सौ परसेंट नहीं बोल सकता English. दुनिया में कोई सौ परसेंट सही English बोलता नहीं है, सब सीखते हैं। आपने देखा होगा जो टूरिस्ट प्लेस होता है वहाँ गांव के बच्चे जो छोटी मोटी चीज़ें सेलिंग करते हैं वो भी English बोलते हैं। खुद की English इम्प्रूवमेंट के लिए ये पांच तरीके आपको रोज़ आजमाने हैं। अगर छोड़ दोगे तो बोर हो जाओगे, सब मेहनत बर्बाद हो जाएगी। अब लास्ट पॉइंट आता है टीचिंग। अगर आपने English बोलना थोड़ा सीख लिया लेकिन रेगुलर यूज़ नहीं या वो एनवायरनमेंट नहीं मिल रहा जहां English बोलने वाले फेस टू फेस नहीं हैं, तो आप टीचिंग करो। छोटे बच्चों को एजुकेशन देना शुरू करो, गाइड करो और बच्चों को मोटिवेशन करो। बहुत बात करते हैं बच्चे English में, इससे आपकी फ्लुएंसी सुधरेगी, साथ ही साथ नॉलेज भी बढ़ेगी। आपको अपनी बायोग्राफी स्टोरी English में सुनाना है, बात करना है और हर दिन कुछ न्यू थिंग सीखनी है। खुद को इम्प्रूवमेंट, खुद का एक इम्प्रूवमेंट कार्ड आपको बनाना है। कॉन्फिडेंस खोना नहीं है English बोलते टाइम बिल्कुल भी। गाइस, आपका माइंड धीरे धीरे सारी चीज़ें जो आपकी पढ़ी सुनी English की उनका आप यूज़ करने लगोगे। तो रेगुलर में English यूजेस से आप English बोलते समय जो भी वोकेबलरी है, सेंटेंस है, वो याद भी आने लगेगा। और कई लोग भूल जाते हैं वोकेबलरी या सेंटेंस जब बोलना पड़ता है, याद ही नहीं आता आपको। कॉन्फिडेंस रहना है और इम्प्रूवमेंट करना है। रेगुलर यूजेस में भूलने वाली समस्या भी दूर हो जाएगी। तो गाइस, ये था मेरा एक्सपीरियंस english speaking का। आप भी इन ट्रिक्स और टिप्स को नोट कर लो और फॉलो करो। आपको English बोलने से कोई नहीं रोक सकता। रेगुलरिटी ही बनाई रखनी है आपको। अगर ये खुद से वादा करना होगा आपको, वरना आप English बोलना कभी नहीं सीखोगे। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपकी जो समस्या है वो कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। चलिए, जय हिंद, जय भारत।